दोस्तों, अगर आप Option Trading करते हैं तो Option Trading में सबसे इंपॉर्टेंट होता है option chain. अगर आप option chain को अच्छे से समझ लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप Option Trading में Profit बना सकते हैं। अगर आप option chain के बारे में नहीं जानते option chain क्या है, कैसे यहाँ पे हमें इसको यूज करना है, तो दोस्तों आप Option Trading में Profit नहीं बना सकते। अगर आपको गलती से कभी Profit हो भी गया, जैसे आपको पता है कि कॉल को बाई करना होता है, पुट को बाई करना होता है, मार्केट ऊपर जाएगी, मार्केट बुलिश है तो कॉल को बाई करेंगे, मार्केट बियर्स है तो पुट को बाई करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये चीज़ें पता है तो इनसे बिल्कुल भी काम चलने वाला नहीं है। यहाँ अगर आपने प्रॉफिटेबल बनना है ट्रेडिंग में तो दोस्तों यहाँ पे आपको option chain को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि option chain के ऊपर ही Option Trading निर्भर होता है। यहीं पे सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है कि अभी मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है या फिर यहाँ से मार्केट नीचे जा सकता है। अभी आपको कौन से ऑप्शन में बाई करना चाहिए, कॉल में बाई करना चाहिए या फिर पुट में बाई करना चाहिए, तो सारी चीज़ें आपको option chain से ही जानने को मिलती है। तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरह से यहाँ पे option chain को आपने यूज करना है और कैसे आपने यहाँ पे ट्रेड लेना है। ठीक है दोस्तों, ये सब कुछ जानेंगे दोस्तों हम groww एप्लीकेशन के थ्रू। तो हम यहाँ पे चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, जहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हम अपने मोबाइल की स्क्रीन को ओपन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपने मोबाइल की स्क्रीन को ऑन कर लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं साइड में, और यहाँ पे हमने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ओपन किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम जानेंगे कि अगर आप यहाँ पे option chain को यूज करते हैं तो किस तरह से आपको यहाँ पे Profit होगा और कैसे आपने यहाँ पे option chain को यूज करना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे लाइव मार्केट चल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे हमने निफ्टी फिफ्टी का जो भी चार्ट है हमने इसको यहाँ पे ओपन किया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी के चैन पे जाते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं option chain का ऑप्शन हमें मिला हुआ है। अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का option chain ओपन हो जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं जो आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में पता नहीं होता है। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बता दूं, जैसे हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो हमें यहाँ पे अलग-अलग तरह के इंडेक्स मिलते हैं। यहाँ पे हमें निफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे हमें बैंक निफ्टी का ऑप्शन मिल जाता है। और अगर हम यहाँ पे साइड में इसको जाते हैं, इसको स्क्रॉल करते हैं, और भी आपको कई सारे इंडेक्स मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे फिन निफ्टी हुआ, सेंसेक्स हुआ, और यहाँ पे मिड कैप निफ्टी, कई तरह के इंडेक्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और आप किसी भी इंडेक्स को सिलेक्ट करते हैं, जैसे आप निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड करते हैं या फिर आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं, तो यहाँ पे सबका जो भी option chain है वो आपको अलग-अलग देखने को मिलता है। और जैसे आप यहाँ पे ट्रेडिंग करते हैं तो option chain के थ्रू आपने यहाँ पे ट्रेडिंग करना होता है। जो भी यहाँ पे Option Trading होता है वो पूरा निर्भर होता है option chain पे। ठीक है, तो हम यहाँ पे जाएंगे निफ्टी फिफ्टी के ऑप्शन पे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करेंगे।
निफ्टी फिफ्टी को हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे तो निफ्टी फिफ्टी का जो भी चार्ट है वो ओपन हो जाएगा। हमें इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिला हुआ है डे का, वीक का, मंथ का और यहाँ पे ईयर का, और यहाँ पे आपको ऑल का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। ऊपर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं लाइव मार्केट चल रहा है। इधर साइड में आपको ऑप्शन मिल जाता है option chain का, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है Option Trading करने के लिए। अब दोस्तों आप यहाँ पे लाइव मार्केट देख सकते हैं किस तरह का परफॉर्म कर रहा है। वन मंथ का आप यहाँ पे पूरा चार्ट देख सकते हैं कि मार्केट यहाँ पे किस तरह का परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। अब दोस्तों हमें यहाँ पे option chain को ओपन करना होगा। जैसे हम option chain को ओपन करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का option chain ओपन हो जाएगा। दोस्तों धीरे धीरे आपके यहाँ पे सब समझ में आ जाएगा, अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप यहाँ पे समझ पाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना होगा, यहाँ पे हमें ऑप्शन ऊपर मिले हुए यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सपायरी डेट के, ठीक है। ये होते हैं दोस्तों एक्सपायरी डेट, इसको हम यहाँ पे एक्सपायरी डेट बोलते हैं। तो अभी यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी जो एक्सपायर होगा वो होगा उनतीस फरवरी को, उसके बाद होगा यहाँ पे सात मार्च को, उसके बाद यहाँ पे जो एक्सपायर होगा यहाँ पे होगा चौदह मार्च को, ठीक है। ये ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। कोई भी इंडेक्स है वो वीकली वीकली एक्सपायर रहता है अभी, और यहाँ पे आप जब तक ये एक्सपायरी रहेगा तब तक आप इसको होल्ड भी कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना होगा, तो option chain में यहाँ पे आपने तीन चार ऑप्शन समझने होंगे सबसे इंपॉर्टेंट, जो आपको यहाँ पे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना सकते हैं या फिर आपको एवरीडे यहाँ पे Profit दे सकते हैं। यहाँ पे आपको कॉल ऑप्शन मिला हुआ है, यहाँ पे आपको पुट ऑप्शन मिला हुआ है। इसमें दोस्तों आपको दो तरह से ट्रेडिंग करनी होती है, कॉल में ट्रेडिंग आप कर सकते हैं या फिर आप पुट में ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको साइड में ऑप्शन मिलता है ओ आई का और यहाँ पे प्राइस का। ये जो प्राइस है इसको बोलते हैं हम स्ट्राइक प्राइस, और जो यहाँ पे ओ आई है इसको बोलते हैं हम ओपन इंटरेस्ट, ठीक है। इनके बारे में भी हम यहाँ पे जानेंगे, लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, यहाँ पे हमें ऑप्शन मिला हुआ है उनतीस फरवरी का, यहाँ पे आप देख रहे हैं। इसके बाद हमें सात मार्च का, और यहाँ पे आप देख रहे हैं अगर आप कॉल वाले ऑप्शन पे जाते हैं या फिर पुट वाले ऑप्शन पे जाते हैं तो आपको ये प्रीमियम देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। लेकिन ये जो प्रीमियम है हमारा ये है उनतीस फरवरी का। अगर हम यहाँ पे सात मार्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो ये प्रीमियम हमारा बढ़ जाता है, ठीक है। जितने भी हम यहाँ पे आगे जाएंगे उतना ही प्रीमियम हमारा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने यहाँ पे ध्यान रखनी है। अगर आप यहाँ पे प्रीमियम पे सात मार्च के प्रीमियम पे क्लिक करते हैं, मतलब सात मार्च की जो एक्सपायरी डेट है इस पे आप क्लिक करते हैं तो आपका जो भी प्रीमियम है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। उनतीस फरवरी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ऑप्शन है ये मतलब जो प्रीमियम है वो यहाँ पे घट जाएगा, ठीक है, मतलब कम हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना है, तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, एक कॉल ऑप्शन आपको मिला हुआ है, एक पुट ऑप्शन आपको यहाँ पे मिला हुआ है। कॉल प्राइस, पुट प्राइस। अगर आप यहाँ पे OI के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कॉल OI और यहाँ पे पुट OI, ठीक है। मतलब कॉल का ओपन इंटरेस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा और पुट का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ओपन इंटरेस्ट क्या होता है दोस्तों? ओपन इंटरेस्ट वो होता है दोस्तों जो भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट अभी अवेलेबल है, मतलब जो भी कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे ओपन है, जो भी सेल के लिए यहाँ पे ओपन कॉन्ट्रैक्ट है वो सारे आपको मिलते हैं यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट में, ठीक है। वो चाहे कॉल साइड में है, वो चाहे बाई साइड में है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ये ओपन इंटरेस्ट में यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस मिल जाते हैं। जो स्ट्राइक प्राइस है उस स्ट्राइक प्राइस के बेस पे आपको ओपन इंटरेस्ट मिलता है। जैसे आप कॉल के ऑप्शन पे जाएंगे तो कॉल के जो भी यहाँ पे इंटरेस्ट है, मतलब ओपन इंटरेस्ट है, जो भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट है वो सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। पुट के यहाँ पे आपको पुट की साइड में मिल जाएंगे। लेकिन इससे पहले दोस्तों हम यहाँ पे जाएंगे प्राइस के ऑप्शन पे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बता दूं कॉल क्या है और पुट क्या है। पुट दोस्तों वो है अगर मार्केट नीचे जाता है, मार्केट बियर्स है, तो यहाँ पे जब हम ट्रेड करेंगे पुट ऑप्शन पे जाएंगे तो हमें यहाँ पे Profit होगा। अगर हम यहाँ पे कॉल ऑप्शन पे जाके किसी भी ऑप्शन को बाय करेंगे, यहाँ पे ट्रेड करेंगे कॉल में और मार्केट बियर्स है, मतलब मार्केट डाउन है, तो यहाँ पे हमें लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें कब ट्रेड करना है, अगर मार्केट अप जाएगा, मार्केट अगर अपसाइड है, मार्केट बुलिश है, तो तब हम कॉल में ट्रेड करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों I hope आप यहाँ तक समझ गए होंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हमें क्या देखना होगा, यहाँ पे आपको कई सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपने देखा, यहाँ पे आपको एक्सपायरी के ऑप्शन मिल जाते हैं, इधर आपको कॉल का और यहाँ पे आपको पुट का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको OI का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब ओपन इंटरेस्ट, और यहाँ पे आपको प्राइस का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब ये स्ट्राइक प्राइस, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपने जान लिया कि OI क्या होता है। अब दोस्तों यहाँ पे ये स्ट्राइक प्राइस क्या होता है। स्ट्राइक प्राइस दोस्तों वो प्राइस है जिस बेस पे हम यहाँ पे कॉल में और पुट में किसी भी ऑप्शन को बाय करते हैं और सेल करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारे यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस मिल जाते हैं और इनके बेस पे आप किसी भी ऑप्शन में ट्रेड कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे कॉल में ट्रेड कर सकते हैं या फिर पुट में ट्रेड कर सकते हैं। और यहाँ पे ये जो भी आपको स्ट्राइक प्राइस है इनके यहाँ पे बेस पे आपको यहाँ पे प्रीमियम भी मिल जाता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है हमारे यहाँ पे लाइव मार्केट का प्राइस, जो भी हमारा प्राइस चल रहा है अभी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे इसको हम बोलते हैं एटीएम, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे एटीएम, मतलब एट द मनी. जो भी हमारा अभी का एट ए टाइम का प्राइस है वो होता है एट द मनी. और यहाँ पे कॉल ऑप्शन की हम पहले बात करेंगे, उसके बाद हम पुट ऑप्शन की बात करेंगे। यहाँ पे ऊपर जाएंगे आप इस लाइन से, अगर इस लाइन से आप ऊपर जाएंगे जो भी ऊपर के प्राइस है आपके वो आएंगे आपका इन द मनी में, और जो भी नीचे के प्राइस है वो आएंगे आपके आउट ऑफ द मनी में, मतलब ओटीएम, और इसको बोलते हैं आईटीएम, मतलब इन द मनी, ठीक है। ये हो गए हमारे कॉल प्राइस के साइड, ठीक है। अब हमारा पुट प्राइस का साइड में क्या आएगा, ये जो ऊपर वाला है ये हो जाएगा आउट ऑफ द मनी, मतलब ओटीएम, और नीचे वाला हो जाएगा आईटीएम, मतलब इन द मनी, ठीक है। तो ये रह जाएगा हमारा सेम, ठीक है। आई होप दोस्तों आप यहाँ तक समझ गए होंगे इन द मनी क्या है, आउट ऑफ द मनी क्या है, एट द मनी क्या है, ये पूरा आप यहाँ पे समझ गए होंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपने कैसे इनके बेस पे यहाँ पे ट्रेड लेना होता है, तो अब दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना है, अगर आप यहाँ पे कोई भी ट्रेड लेते हैं तो आप यहाँ पे देखते हैं कि हम इन द मनी में खरीदेंगे या फिर आउट ऑफ द मनी खरीदेंगे या फिर हम यहाँ पे एट द मनी खरीदेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं इन द मनी और आउट ऑफ द मनी में क्या डिफरेंट होता है। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं जो ये हमारा प्राइस है एटीएम, ठीक है, इसके जो ऊपर का प्राइस है इस प्राइस में इंट्रेंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू दोनों ऐड रहती है, और जो हमारा नीचे का प्राइस है जो भी आउट ऑफ द मनी में आता है उसमें सिर्फ टाइम वैल्यू रहती है। टाइम वैल्यू कैसी, मतलब यहाँ पे आप देख रहे हैं उनतीस फरवरी है, उनतीस फरवरी तक का टाइम रहता है हमारा आउट ऑफ द मनी में, इसमें सिर्फ टाइम वैल्यू रहती है। और यहाँ पे जब ये एक्सपायरी डेट आएगी उनतीस फरवरी को ये पूरा प्राइस जीरो हो जाएगा, ठीक है। जैसे ये जीरो होगा और यहाँ पे जो भी टाइम वैल्यू होगी इन द मनी में वो भी जीरो हो जाएगी, यहाँ पे सिर्फ इंट्रेंसिक वैल्यू बचेगी, ठीक है। इंट्रेंसिक वैल्यू आप कैसे निकालते हैं, इंट्रेंसिक वैल्यू मैं आपको बता दूं कैसे निकालेंगे। ये दोस्तों जो भी हमारे यहाँ पे एट द मनी है, जो ये प्राइस है हमारा, जो अभी ये प्राइस चल रहा है, अगर इस प्राइस से हम यहाँ पे इस प्राइस को मतलब कि माइनस कर देते हैं, फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे 22,200 का स्ट्राइक प्राइस पे इस ऑप्शन को खरीदना है और यहाँ पे एक्सपायरी आ जाती है, तो एक्सपायरी के डे में आपका जो भी प्रीमियम रहेगा कितना बचेगा। अगर आप यहाँ पे अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं भी बाईस हज़ार दो सौ पचपन का यहाँ पे ये ऑप्शन चल रहा है, जब इसको आप यहाँ से माइनस कर देंगे तो यहाँ पे आपका सिर्फ पचपन रुपये बचेगा, मतलब जो पचपन रुपये बचेगा वो आपका हो जाएगा इंट्रेंसिक वैल्यू, ठीक है, वो आपकी इंट्रेंसिक वैल्यू रह जाएगी। तो इंट्रेंसिक वैल्यू आपकी एक्सपायर नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे टाइम वैल्यू सिर्फ एक्सपायर होती है। आई होप दोस्तों आप यहाँ तक समझ गए होंगे। तो अब दोस्तों यहाँ पे आपने ट्रेड कैसे लेना है, क्या आपने यहाँ पे देखना है जिससे आपको यहाँ पे प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा। तो आपने यहाँ पे जाना होगा ओआई में, मतलब ओपन इंटरेस्ट में, कितने यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है कॉल में या फिर यहाँ पे पुट में, इसके हिसाब से आपने यहाँ पे मार्केट को एनालाइज करना होगा। एनालाइज करने के बाद आपने यहाँ पे कोई भी ट्रेड लेना होता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ, अभी जो भी हमारा यहाँ पे प्राइस है वो आप यहाँ पे देख रहे हैं बाईस हज़ार दो सौ साठ के आसपास का हमारा ये प्राइस चल रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको बता दूँ आपने यहाँ पे क्या चेक करना है, मतलब सबसे ज़्यादा यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कौन से स्ट्राइक प्राइस में है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हमारा कॉल ओआई होगा और ये हमारा पुट ओआई होगा, ठीक है। हम इसमें अब देखेंगे हमें यहाँ पे कॉल ऑप्शन में ट्रेड करना है या फिर पुट ऑप्शन में ट्रेड करना है, तो हम यहाँ पे ओआई को चेक करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें देखना है कि सबसे ज़्यादा जो ओआई है कौन से स्ट्राइक प्राइस में है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट जो है सबसे ज़्यादा है वो यहाँ पे कौन से स्ट्राइक प्राइस में ओपन है।
तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिला हुआ है, यहाँ पे आप देख रहे हैं बाईस हज़ार तीन सौ का, ठीक है, ये ऑप्शन आपको यहाँ पे मिला हुआ है। इसमें आप देख रहे हैं यहाँ पे एक लाख तीस हज़ार दो सौ सतासी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे पुट वाले ऑप्शन पे जाके, इसमें यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें सिर्फ इकहत्तर हज़ार तीन सौ सैंतालीस कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है, मतलब ओपन है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे, अब यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे कॉल प्राइस में हमें यहाँ पे ऑप्शन को बाय करना चाहिए क्योंकि यहाँ पे इसमें कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा अवेलेबल है, लेकिन नहीं दोस्तों, जैसे यहाँ पे हमारा ये स्ट्राइक प्राइस है, ये जैसे यहाँ पे बाईस हज़ार तीन सौ पे आएगा तो यहाँ से क्या होगा, मार्केट और ज़्यादा गिरेगा, ठीक है। तो जैसे यहाँ से प्राइस गिरेगा, मतलब मार्केट नीचे गिरेगा, तो यहाँ पे जो भी सेलर्स होंगे उनको Profit होगा, क्योंकि जो ये कॉन्ट्रैक्ट है ये सेलर यहाँ पे बैठे हुए हैं और उन्होंने यहाँ पे एक सपोर्ट को क्रिएट किया हुआ है, मतलब यहाँ पे सपोर्ट बनाया हुआ है। अगर मार्केट इस स्ट्राइक प्राइस तक आता है तो यहाँ से मार्केट और नीचे गिरेगा और जो भी यहाँ पे बायर होंगे तो वो सोच रहे होंगे कि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा है और यहाँ पे हमें कॉल में ऑप्शन को बाय करना है, तो उनको यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे उनको लॉस होगा। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे अभी जो भी ये स्ट्राइक प्राइस है बाईस हज़ार तीन सौ का, इस पे जो भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट है वो ज़्यादा दिख रहे हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे आप पुट वाले ऑप्शन पे जाते हैं, पुट वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक लाख बारह हज़ार छः सौ बानवे का यहाँ पे आप देख रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। यहाँ पे कौन से स्ट्राइक प्राइस पे बाईस हज़ार दो सौ के स्ट्राइक प्राइस पे, ठीक है। अब दोस्तों अगर मार्केट यहाँ पे इसको टच करता है, ठीक है, ऊपर की तरफ यहाँ पे जाता है, मतलब मार्केट नीचे गिरता है और यहाँ तक जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, तो जो भी यहाँ पे ये सेलर्स बैठे हुए, जो भी यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्ट है, तो यहाँ पे जैसे मार्केट जाएगा तो अब यहाँ पे जो बायर्स है वो सोच रहे होंगे कि हमें यहाँ पे पुट में ट्रेड करना चाहिए क्योंकि यहाँ पे जो भी कॉन्ट्रैक्ट है वो ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, जो भी यहाँ पे सेलर ये बैठे हुए हैं तो यहाँ पे अब क्या करते हैं, ये जो ये स्ट्राइक प्राइस है, जिसे इस स्ट्राइक प्राइस पे मार्केट आएगी तो मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाएगी। तो दोस्तों ये चीज़ें आपने यहाँ पे ध्यान रखनी है, इसको बोलते हैं मतलब सपोर्ट और रेजिस्टेंस, ठीक है। ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करता है। अगर यहाँ पे आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में जानना चाहते हैं तो इस तरह से यहाँ पे आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस को निकाल सकते हैं। जो भी मार्केट का चार्ट यहाँ पे रहेगा, यहाँ पे अगर मार्केट ऐसे जाएगी और फिर यहाँ पे नीचे आएगी तो ये हो जाएगा मार्केट का रेजिस्टेंस और ये हो जाएगा नीचे मार्केट का सपोर्ट। तो ये चीज़ें भी आपको यहाँ पे समझनी होगी, ठीक है, तो तभी आप यहाँ पे Profit बना सकते हैं। तो दोस्तों जो भी यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है ओआई, मतलब ओपन इंटरेस्ट। अगर आप यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट को अच्छे से समझ लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप जान पाएंगे कि अभी मार्केट किस डायरेक्शन में जाने वाला है, ठीक है।
अब दोस्तों हम यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट पे क्लिक किया। अब यहाँ हम यहाँ पे प्राइस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप जान पाएंगे कि यहाँ पे आपने कौन सी साइड में ट्रेड लेना है, कॉल में ट्रेड लेना है या फिर पुट में ट्रेड लेना है। ओपन इंटरेस्ट को आपने पहले देखना है, उसके बाद यहाँ पे आपने डिसाइड करना है कि किस ऑप्शन को मैंने यहाँ पे बाई करना है, कौन सी साइड में मैंने यहाँ पे ट्रेड लेना है, पुट साइड में या फिर कॉल साइड में। सो आई होप दोस्तों आप समझ गए होंगे option chain को कैसे यूज करते हैं, ओपन इंटरेस्ट क्या होता है, यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस क्या होता है, कॉल ऑप्शन क्या होते हैं, पुट ऑप्शन क्या होता है और ये एक्सपायरी डेट क्या होती है, कैसे हम यहाँ पे ट्रेड लेते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना, कमेंट्स करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना, इससे हमारे आने वाले इस तरह के वीडियो आगे भी आपको मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतने मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद।